नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे चैनल क्रिटिकल सेक्शन सॉल्यूशंस पे। अब हम C Programming लैंग्वेज के ऊपर पूरी सीरीज बनाने जा रहे हैं, जिसका ये सबसे पहला लेक्चर है। इस लेक्चर में हम देखेंगे इंट्रोडक्शन C Programming का और C Programming करती क्या है और उसको सीखने के बाद क्या बेनिफिट्स हैं। तो आइए शुरू करते हैं। Programming लैंग्वेज पढ़ने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि Programming लैंग्वेज सीख के आपका क्या फ़ायदा है। Programming लैंग्वेज सीख के आप कोई भी एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हो। अब एप्लीकेशन क्या होती है? दिन भर आप अपनी ज़िंदगी में, रोज़मर्रा में आप बहुत सारी एप्लीकेशंस यूज़ करते हो। जैसे कि आपने मोबाइल पे व्हाट्सएप चलाया, ये भी एक एप्लीकेशन है। मैं अभी माइक्रोसॉफ्ट व्हाइट बोर्ड यूज़ कर रहा हूँ लिखने के लिए, ये भी एक एप्लीकेशन है। तो अगर आप चाहते हैं कि इस किस्म की एप्लीकेशन आप डेवलप करें कि यूज़र आके उसमें कोई काम कर सके, तो आपको एक Programming लैंग्वेज सीखनी होगी जो उस किस्म की एप्लीकेशन को डेवलप कर सके। बहुत किस्म की एप्लीकेशन है दुनिया में और बहुत किस्म की Programming लैंग्वेजेस भी हैं। तो आपको जिस किस्म की एप्लीकेशन डेवलप करनी है उससे ही रिलेटेड Programming लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी। तो ये फ़ायदा है आपका Programming लैंग्वेज पढ़ के। अब बात करते हैं सी की। सी किस किस्म की एप्लीकेशन डेवलप करती है? तो सी जो है वो डेवलप करती है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ऑपरेटिंग सिस्टम बनाने के काम में आती है सी। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? जब आप कोई लैपटॉप खरीदते हो या मोबाइल खरीदते हो तो सबसे पहले कंपनी उसमें जो इंस्टॉल करके देती है या वो आप इंस्टॉल करते हो, कंपनी करे या आप करें, लेकिन सबसे पहले उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किया जाता है। अगर आप लैपटॉप ले रहे हो तो हो सकता है आप विंडोज़ सेवन, विंडोज़ इलेवन ये इंस्टॉल करो उसमें। अगर आप एप्पल का ले रहे हो तो आप मैकिंटोश इंस्टॉल करोगे। अगर आप मोबाइल ले रहे हो तो आप एंड्रॉयड इंस्टॉल करोगे, हालांकि कंपनी एंड्रॉयड इंस्टॉल करके देती है। अगर आप लैपटॉप लो तो आप open operating open source operating system भी इंस्टॉल कर सकते हो अपने उसमें। तो ऑपरेटिंग सिस्टम सबसे पहले इंस्टॉल किया जाता है, वही आपके सिस्टम की सारी एप्लीकेशंस को चलाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेल ये इंस्टॉल करना है तो पहले आपको ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसके बाद ये एप्लीकेशन इंस्टॉल होंगी। ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है और बाकी सारी चीज़ें एक एप्लीकेशंस हैं जो यूज़र यूज़ करता है। ठीक है, तो एप्लीकेशंस रन करने के लिए आपको सिस्टम सॉफ्टवेयर यानी ऑपरेटिंग सिस्टम की ज़रूरत होती है। तो सी से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर यानी ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलप किया गया? सी से डेवलप किया गया यूनिक्स। हो सकता है आपने इसका नाम ना सुना हो, हो सकता है सुना हो। यूनिक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये आपको फ्रीली अवेलेबल है, आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हो।
इसे डेवलप किया गया सी से, ये बहुत वाइडली यूज किया जाता है, ठीक है। अब देख लेते हैं थोड़ा सा हिस्ट्री, किसने डेवलप किया यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम और कहाँ से C Programming लैंग्वेज आई। जल्दी जल्दी से इसकी हिस्ट्री को थोड़ा सा कवर कर लेते हैं। तो 1960 में एक programming लैंग्वेज बनी एलॉग। ये कुछ लोगों ने मिलके एक बनाई थी, किसी एक इंडिविजुअल पर्सन ने नहीं बनाई थी, ये बहुत एक कमेटी थी, उन्होंने एलॉग programming लैंग्वेज बनाई। मार्टिन रिचर्ड ने इस programming को लिया, इसमें थोड़ा मॉडिफिकेशन किया और BCPL नाम की एक programming लैंग्वेज बना दी। केन थॉम्सन ने BCPL को और एलॉग को दोनों को मर्ज करके उनकी प्रॉपर्टीज को लेके एक नई programming लैंग्वेज बनाई बी। और यहीं से डेनिस रिची ने बी, BCPL और एलॉग तीनों programming को लेके और उनके फीचर्स को यूज करके 1972 में एक programming लैंग्वेज बना दी, ट्रेडिशनल सी, जिसे आप सी के नाम से जानते हैं। ये इस समय यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम बिल्ड करने के काम में आई, यही programming लैंग्वेज इसी समय यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम बिल्ड करने के काम में आई। किस किसने बनाया? केन थॉम्सन और डेनिस रिची मिल के इस ऑपरेटिंग सिस्टम को बना रहे थे यूनिक्स को। बाद में इस ऑपरेट सी पे एक बुक लिखी गई, सबसे पहली बुक जो सी पे लिखी गई वो 1978 पे, KNRC उस बुक का नाम बाद में पड़ा, पहले उसका नाम programming in सी था। कैरिंगम और डेनिस रिची दो लोगों ने मिलकर लिखी थी, इसलिए इसका नाम KNRC रखा गया 1978 में। 89 और 90 में ANSI ने इसे स्टैंडर्डाइज कर दिया, इस C Programming लैंग्वेज को। स्टैंडर्डाइज करने का क्या मतलब होता है पहले ये समझ लीजिए हल्का सा, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि मान लीजिए C Programming तो बन गई, ठीक है, डेनिस रिची ने बना दी 72 में। अब लोगों ने क्या किया, इसको मॉडिफाई करना शुरू कर दिया। भाई कोई नई फीचर डाल दिया सी पे, बिना डेनिस रिची को बताए उन्होंने programming ली और नई फीचर डाल दी, किसी और ने कुछ और नए फीचर डाल दिए। तो अगर ऐसा होने लग गया तो कहीं भी एक कॉमन सी नहीं रहेगी, सब लोग अपनी अपनी सी इस्तेमाल करेंगे। कहीं सी कुछ और तरीके से काम कर रही है, कहीं सी कुछ और तरीके से काम कर रही है। 89 में ANSI, ये एक अमेरिकन ऑर्गेनाइजेशन है स्टैंडर्डाइजेशन की इंस्टीट्यूट है, तो ये जो काम करता है ये कहता है कि भाई आप सी को स्टैंडर्डाइज कर देना चाहिए, पूरे वर्ल्ड में एक कॉमन सी चलनी चाहिए, जितने भी मॉडिफिकेशन उसमें हो रहे हैं उन सबको एक जगह इकट्ठा करो और एक कॉमन सी चलाओ। 89 और 90 में ANSI और ISO दोनों ने इसे मिलकर स्टैंडर्डाइज कर दिया, तभी इसे ANSI C भी बोला जाता है। एक्चुअल में है ये सी, लेकिन स्टैंडर्डाइज ANSI ने किया तो इसे ANSI C बोला जाता है। फिर 1999 में बहुत कम लोग जानते हैं कि इसमें फिर से मॉडिफिकेशन हुए और कुछ और फीचर्स ऐड किए गए ANSI C में, उसे बोला गया C99। और ANSI C को C89 नाइन या सी नाइन्टी भी बोलते हैं इसे, ठीक है, क्योंकि 89 और 90 में आई थी इसलिए इसे 89 या 90 बोला जाता है दोनों टाइम पे। 99 में उसमें मॉडिफिकेशन हुए इसलिए उसे बोला गया C99। तो C99 लेटेस्ट वर्जन है सी का फिलहाल। इसको भी हम कवर करेंगे कि उसमें क्या-क्या मॉडिफिकेशन ऐड किए गए, ये भी मैं आपको इस कोर्स में बताऊंगा। अब बहुत से लोग कहेंगे कि भाई 1972 में सी आई थी तो अब तो ये बहुत ऑब्सोलीट हो गई होगी, बहुत पुरानी लैंग्वेज है। तो इसका जवाब हम देंगे आपको एक सर्वे से। जो तो ये वो कंपनी है टीओबी जो ये सर्वे करती है कि इस समय कौन सी programming लैंग्वेज सबसे ज़्यादा यूज़ की जा रही है। ये टॉप 10 programming लैंग्वेज नहीं बताती, टॉप 20 programming लैंग्वेज नहीं बताती है। ये इसके कुछ क्राइटेरियाज हैं कि प्रोग्रामर कौन सी लैंग्वेज ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, कौन सी लैंग्वेज के ज़्यादा कोर्सेज हैं मार्केट में, कंपनीज, गूगल, अमेजॉन और भी बहुत सारे इनके क्राइटेरिया हैं जिनसे ये पूछती है, पता करती है और फिर ये सर्वे निकालती है कि कौन सी programming लैंग्वेज सबसे ज़्यादा यूज़ की जा रही है इस समय। इस समय अगर हम देखेंगे तो सबसे ज़्यादा यूज़ की जा रही है पाइथन programming लैंग्वेज, इसके ठीक नीचे है C Programming लैंग्वेज जो कि हम पढ़ने जा रहे हैं नंबर 2 पे। अब आप कहेंगे कि नंबर 2 पे है, ये हो सकता है नंबर पहले पीछे रही हो फिर ऊपर आई हो, तो इसका इंडिविजुअल सर्वे भी थोड़ा सा देख ही लेते हैं लगे हाथ। 2001 से ये सर्वे कर रहे हैं तो इस C Programming लैंग्वेज की हाईएस्ट पोजीशन थी 1 सितंबर 2021 में नंबर 1, और इस programming की लोएस्ट पोजीशन रही है नंबर 2 2024 में इस समय। इसका मतलब है ये सिर्फ 2 ही नंबर पे रही है, या तो ये नंबर 1 रही है या तो ये नंबर 2 रही है according to TOB, according to use, according to programmers, according to survey. ये इसका ग्राफ है। चलिए इसका ग्राफ कंपेयर करते हैं पाइथन से जो इस समय नंबर 1 पे है और देखते हैं इससे आगे पीछे कौन सी programming लैंग्वेज रही है। तो ये जो सबसे ऊपर आप देख रहे हैं ऑरेंज कलर का चार्ट, ये जावा programming लैंग्वेज का है। ये 2002 में सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती थी जावा programming लैंग्वेज, उसके बाद सी, उसके बाद सी प्लस प्लस। अगर मैं सी के ग्राफ को देखूं तो वो 2018 में थोड़ा सा नीचे आ गया था, बाकी programming लैंग्वेज भी नीचे आ गई थी उस समय, जावा उससे ऊपर थी। और 2018 में अगर आप ध्यान देंगे पाइथन पे तो 18 के बाद ही पाइथन ग्रो करना शुरू करी है, ये देखिए। और यहाँ से जावा नीचे आना शुरू हुई है और पाइथन ऊपर जाना शुरू हुई है और C Programming लैंग्वेज हमारी नंबर 2 पे आ गई। और इस समय पाइथन सबसे ऊपर है, उसके बाद है आपका सी, उसके बाद है सी प्लस प्लस, फिर आपका जावा है जो इस समय मार्केट में यूज़ की जा रही है। और ये टोटल programming लैंग्वेज है। फोटॉन इस समय डेवलप हो रही है इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग भी।
तो इससे तो हमें पता चल जाता है भाई क्लियरली कि C Programming लैंग्वेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा programming, बहुत सारी programming का बेस सी ही है। इवन पाइथन का अगर डॉक्यूमेंटेशन अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें भी लिखा हुआ है कि सी को बेस रख के पाइथन डेवलप की गई है। तो अगर आप सी पढ़ लेते हैं तो आपको बहुत सारी programming लैंग्वेज अपने आप आ जाएंगी और बहुत बेसिक फंडा programming लैंग्वेज का होती क्या है, कैसे काम करती है, ये आपका बिल्कुल डाउट क्लियर हो जाएगा सी पढ़ने के बाद। तो आपका एक तरीके से ना बेसिक्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देगी सी। तो इस लेक्चर के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम सी को पढ़ना शुरू करेंगे, देखेंगे कौन-कौन सी programming लैंग्वेज है, क्या क्या टाइप है लैंग्वेजेस का, और पूरी सी को डिटेल में हम पढ़ना शुरू करेंगे। तो बने रहिएगा, ध्यान से पूरे लेक्चर सीरीज को फॉलो करिएगा। इतना बेसिक पूरा आपको एकदम स्ट्रॉन्ग करना है, तभी हम आगे और अदर programming लैंग्वेजेस सीख पाएंगे अच्छे से। तो धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में। नमस्कार, जय हिंद।